नमस्कार नमस्कार। दोस्तों, आज बड़ा इंटरेस्टिंग टॉपिक है। जब आप बाज़ार में जाते हैं और किसी रेडी पर कोई चीज़ देखते हैं तो आपके मुँह में पानी आ जाता है। वो क्या है जानते हैं? <laughs> वो है गोलगप्पे, जिनको रेजिस्ट करना बहुत मुश्किल है। मेरा एक दोस्त है, मेरा फ़ैन है, बहुत चाहता है मुझे तो उसने मुझसे ये प्रश्न कहा कि मामा श्री ये तो बताइए कि ये गोलगप्पे आए कहाँ से? तो उसमें दो तीन जगह हमें मिली हैं जहाँ से ये शुरू हुआ। कहते हैं सौ या सवा सौ साल पहले ये बिहार और यूपी में ये आया सबसे पहले और इसका नाम हुआ करता था राज कचौरी। और कोई धारणा ये भी है जो कहती है कि राज कचौरी नहीं, गोलगप्पे जो है ये काफ़ी साल पहले मगध में जो है सबसे पहले आए थे और वहाँ के लोग खाया करते थे। पर कुछ किंवदंतियाँ ऐसी हैं जो कहती हैं कि ये तो महाभारत काल के हैं। अरे महाभारत में एक किंवदंती है बड़ी ही फ़ेमस, और वो कहती है कि जब द्रौपदी को ब्याह के लिए आए पांडव और वनवास में ही थे, तो एक बार कुंती माँ ने उनको कुछ बच्चे खुचा खाना दे के द्रौपदी को ये चैलेंज किया कि कोई ऐसी स्वादिष्ट डिश बनाओ, व्यंजन बनाओ जो कि मेरे सारे पुत्रों को खूब पसंद आए और वो भरपेट खाएँ। फिर क्या था, वहाँ से द्रौपदी ने पुचका बनाया, यानी कि गोलगप्पा बनाया और वो सबको खिलाया और कहते हैं कि पांडव बड़े खुश हुए, वो खाते ही रहे। <laughs> ये अलग-अलग स्थानों पर इनका नाम अलग-अलग है, जैसे गोलगप्पा है, Pani Puri है, कई जगह पे पुचका यानी बंगाल में पुचका कहा जात, जाता है, नेपाल में फुचका कहा जाता है, और ये किसी जगह पे गपचुप कहा जाता है, किसी जगह पे पानी पताशी कहा जाता है, कहीं फुलका और कहीं पकौड़ी। काफ़ी इंटरेस्टिंग है और बड़ा मसालेदार होता है, जायका इसका ज़बान पे लगते ही आप जो है बस जन्नत का मज़ा आ जाता है। तो ये है Pani Puri की एक छोटी सी कहानी, है नहीं? वाह।